नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है प्रशांत महासागर के स्थान पर बनेगा सुपर कॉन्टिनेंट Amasia. Curtin विश्वविद्यालय में हुए एक शोध के अनुसार प्रशांत महासागर के सिकुड़ने और समाप्त होने के बाद दुनिया में एक नया सुपर कॉन्टिनेंट जन्म ले सकता है। यह शोध पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेटों के विकास और भविष्य के सुपर कॉन्टिनेंट के निर्माण से संबंधित था। शोधकर्ताओं ने इस नए महाद्वीप को Amasia नाम दिया है। शोध में बताया गया कि पृथ्वी की सतह पर महाद्वीपों के बनने और विखंडन की प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। यह नया निर्माण इसी क्रम का हिस्सा होगा। इस अध्ययन में शोधकर्ताओं ने सुपर कंप्यूटर की मदद से पता लगाया कि सुपर कॉन्टिनेंट कैसे बनते हैं। उन्होंने इसका सिमुलेशन तैयार किया और पाया कि पृथ्वी अरबों साल से ठंडी हो रही है, जिससे महासागरों के नीचे की प्लेटों की मोटाई और सतह समय के साथ कम होती जा रही है। शोध के मुताबिक अगले 20 से 30 करोड़ वर्षों में आर्कटिक महासागर और कैरेबियन सागर का अस्तित्व मिट जाएगा और एशिया और अमेरिका आपस में मिल जाएंगे। शोधकर्ताओं के अनुसार एशिया और अमेरिका के बीच जो टक्कर होगी उससे एक नया सुपर कॉन्टिनेंट बनेगा। यह नया निर्माण महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुरूप होगा। इसके अनुसार कार्बोनिफेरस युग में पृथ्वी के सभी स्थलखंड आपस में जुड़े हुए थे। महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत प्रसिद्ध जर्मन विद्वान वेगनर ने 1920 के दशक में दिया था। उन्होंने अपनी खोज में पाया कि वर्तमान महाद्वीपों को एक भौगोलिक एकरूपता दी जा सकती है। इस भौगोलिक एकरूपता को वेगनर ने साम्यरूपता स्थापना या फिर जिगसॉ फिट का नाम दिया था। वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन के संबंध में अनेक प्रमाण भी दिए, जैसे भौगोलिक साम्यरूपता, ब्राजील के डिलामेयर पर्वत और अंगोला के प्री कैम्ब्रियन पर्वतों का एक सीध और एक काल में निर्मित होना आदि।